हेलो फ्रेंड्स, मैं पूजा और PUJA KI RASOI में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बहुत ही स्वादिष्ट kaddu ki sabji बनाने जा रही हूँ। देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक पाव मतलब 250 ग्राम कद्दू ले लिया है। आपके यहाँ पे इसे क्या बोलते हैं? कहीं कहीं इसे सीताफल, कहीं इसे kohda, तो कहीं इसे कद्दू भी बोलते हैं। हमारे यहाँ इसे kohda बोलते हैं। आप कमेंट करके बताना कि आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं। ये देखिए मैंने इसे पतले पतले काट के, आप चाहे तो इसके छिलके रख भी सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे इसके छिलके निकाल दूँगी। ये मुझे छिलके निकाल के सही लगता है। अब ये छोटे छोटे टुकड़ों में इसे काट लें। देखिए यहाँ पे मैंने सारे कद्दू को, कोहड़े को अच्छे से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। बातों बातों में मेरे कोहड़े कट गए। अब मेरे कढ़ाई में मैं ऑयल ऐड कर दूँगी। दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड कर दे। ऑयल को गर्म होने दे। कोहड़े का स्वादिष्ट बनाने का सबसे ज़रूरी चीज़ ये पाँच फोरन, जिसमें पांच तरह के मसाले होते हैं, वो इसमें डाल दें। मैंने एक चम्मच यहाँ पे भर के पाँच फोरन डाल दिया है। इससे कोहड़े का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। जब भी आप कोहड़े की सब्ज़ी बनाएं तो ये पाँच फोरन आप उसमें ज़रूर डालें। अब मैंने कद्दू को अच्छे से वॉश कर लिया, अब इसमें डाल देंगे, उसे अच्छे से फ्राई करेंगे। मैंने यहाँ पे दो सूखे मिर्च डाल दिए हैं। सूखे मिर्च को कद्दू के संग फ्राई करने से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अब इसमें हम नमक, एक चम्मच नमक और चुटकी भर हल्दी मिलाकर इसे फ्राई करेंगे तो ये जल्दी पक जाएगा। किसी भी सब्ज़ी में अगर आप नमक ऐड कर देते हैं तो वो बहुत जल्दी पक जाती है, ये बात हमेशा ध्यान में रखें। अब इसे ढककर हम थोड़ी देर पकाएंगे ताकि हमारा कद्दू अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब बीच बीच में चेक करते रहेंगे। देख सकते हैं इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। अब इसे हम बिना ढके थोड़ी देर फ्राई करेंगे। देखिए इसका कलर चेंज हो गया। अब हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी से भी कम थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि मैंने सूखी मिर्च इसमें डाली है, आधे चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला इसमें कम ही डालें, ज़्यादा गरम मसाला इसमें अच्छा नहीं लगता है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी बीच में डाल देंगे ताकि हमारा मसाला चिपके ना, क्योंकि हमारा मसाला पाउडर था इसलिए चिपक चिपक सकता है। इसलिए अब थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से भूनें और इसे थोड़ी देर ढककर पकाएं ताकि हमारा मसाला अच्छे से पक जाए। अब हम ढककर पकाएंगे। अब पाँच मिनट बाद हम चेक करेंगे। ये देखिए हमारी सब्ज़ी का कलर बिल्कुल चेंज हो गया। अब हम चेक करेंगे हमारा कद्दू पका है कि नहीं, तो अभी पका नहीं है। इसमें हम आधे कप से भी कम पानी ऐड करेंगे। इसमें बहुत पानी ना के बराबर पड़ता है, बहुत कम। अब इसमें उबाल आ रहा है। अब इसे हम ढक देंगे अच्छे से पाँच से सात मिनट, ताकि हमारा कद्दू अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। देख सकते हैं हमारा कद्दू भी बिल्कुल गल गया है और सब्ज़ी भी अच्छे से पक गई है और इसका कलर भी कितना लाजवाब लग रहा है और ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगता है। अब मैं इसके ऊपर से हरा धनिया डाल दूँगी, जिससे इसका स्वाद और भी अच्छा आ जाएगा। अब इसे अच्छे से मिक्स करके गैस को ऑफ़ कर दें। देख सकते हैं। अब इसे हम खाने के लिए गर्मा गर्म सर्व करेंगे। ये देखिए, आप एक बार ऐसे कद्दू की सब्ज़ी बनाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इसमें कुछ मसाले की भी ज़रूरत नहीं है, ना प्याज, अदरक, लहसुन कुछ भी नहीं, और ये बहुत फटाफट से बन जाता है। तो आप भी इस कद्दू की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएँ आपको कैसा लगा।